ओम शान्ति कल्यानकारी परमात्मापितांकर आज्याकारी विश्व कल्यानकारी संतानमानंकु कल्यानकारी पुरुसत्तम संगम जुगर स्रेश्टबलारी फुरुदर सहित सुहविनन्दन सुवेश्चा सुस्वागतम सुप्रभात रामायान को जदी गुहियतार सहित अगलोकन करिवा सेथिर अनेयक उपादय कथावस्तुर महात्म्यकु आमे उपलब्धी करी परिवा एथिरे मात्रु भक्ति, पित्रु भक्ति, ब्रात्रु भक्ति एवं ब्रात्रु स्नेहर एभली भावरे अवतारना कराजै छे जदी ताहकु केबल पढ़ी, सुनी, रखी नदे, सेही भली चरित्रकु निजर, मनुष्य निजर जीवनरे धारन करिवा तेवे संसार स्वर्ग समहे जिवा एथिरी गुटियक अथा उपरे आमे सम्यकालो चना करिवा रामचंद्र राजपदरे अधिश्टीत हेवार सबुप्रकार सुब्वेवस्ता हेई थिवा सत्वे मन्थरार कु मन्थरनारे राणी भरतकु राजगादीरे वसेवार जीदी धरी दसर थंकु तांकु देई थिवा बचन रख्या करियाकु बाद्धिय कले एबंग रामचंद्र कु चौद बर्ष वनवा समध्याजी बापाई कहिले दसर थ यतिरे मर्माहत हेले परन्तु रामचंद्र पितांकु गुज्याई कहिले रघवण सरमर्ज्यादा एबंग आपणकर जशकु रख्या करिवा मोर परमकर्तव्य तेनु पितास्त्रि आपणक सत्य रख्यापाई मांकर इच्छाकु मुँ पुरण करिवाकु प्रस्तु तची बिना दिवधारे के बड़ मोते आपणकर आशिर्वाद दरकारा एथिरू समाजुकु एक विराठ जिख्या मिले कि बास्तवरे जे सुपुत्र तापाईं पितामातांकर आशिर्वाद ठरू कोण सिधन सम्पत मुल्यवान नुहें जहा रामचंद्रंकर चरित्र एबंग व्यक्तित्तुरू प्रमाण मिले जेउं कारणरू तांकु मर्ज्यादा पुरू सत्तम विलिमद्ध्यों कोहा जाए जेते बले रामचंद्र सितांक सहित बनागमन पाईं प्रस्तुत हैले तांकर सत बारन सत्विमद्ध्यों लख्मन तांक सहित जिवापाईं प्रस्तुत हैले एबं सेशरी रामचंद्र मद्ध्यों तांकु अनुमति देले कहिवा बहुल्य लखमणंकर भात्रु भक्ती आज्याकारी पणकु केही मद्ध्यों श्यूकार करी परिवे नहीं एबंग जहा जहा आगोकु घटी छे से कथा मद्ध्यों समस्ते जानी छन्ती जहा समाज पाइं सर्ब स्रिष्ट दान बा सिख्याकु ह बा अनुकरणिय जहा आपन माने कही परिवे जेव लखमणं मेघनाद भली भयंकर एबंग कुरूर राख्य सकु दमन करी थेले बा निशेश करी थेले जहा रामचंद्रों मद्ध्यों करी परिन थन्ते कारण मेघनाद कु सेही भली भरदान प्राप्त ही थेला जहा बास्तवरी सास्त्रोरे अवतारणार छी तेवे एठारे यहारो अवतारणारो उद्धिस्ष्य ही उची आज्याकारी ही समाजरे स्रेश्टुत्तुकु प्राप्तो करी थान्ती एहाकु सुचित करी वापाई आज्याकारी सदा सत्मर्गी सत्योर साथी ही थान्ती बर्तमान निराहकार परमात्मा सिवपिता आशी कहुछन्ती मधूर संतान गण आज्याकारी हुआ बाबांकर प्रथमा अग्या हे उची जे निजकु आत्मा मने करी परमात्मा सिवप बाबांकु मने पकाउ जहा निजर बास्तविक सुरुपटे जेहे तु बर्तमान इवस्तुबादी दुनियारे काहीं केबेठ हरु आत्मा अभिनय करुछे इई सरीर रुपक बस्त्र ने हेले बर्तमान सारा मनुस्य समाज, सारा स्रुष्टी एवे निजकु एई सरीर बुली भाबी बसी छी जहा सम्पुर्ण अबास्तव कारण बास्तवरे तो आमे एई सरीर नुहु, सरीर आमर पोसाकु एहाकु पिन्धी एई स्रुष्टी रंगम निचर केबल जहा आमे अभिनय करुछु ए आत्मविश्मुर्थ ही जिवा कारण रुष्टी शरीर र मन्धन रे आशी। आमे निजकु एबंग निजर पिता उभयंकु भुली जाई छे जहाद द्वारा पंच विकार काम क्रोध लोभ मोह अहंकार आदी। ए विकार र कबली तही निजे दुख़ पाईवा सही तो सारा विश्षुकु मध्यों दुख़्ी करी देई छे। तेनु इस्षुर पिता बर्तमान कहु छन्ति। निजकु आत्मनिष्चय करी निराकार परमात्मा सिवा पितांकु मने पकाओ। एही स्तितिरे रही निजर बिंदु पितांकु मने पकेवा कारण एबेही नाठकु पुराहेव छी। देहरुपी वस्त्रकु त्यागही करी मुला घर सांति धामुकु फेरिवा कुही पडिवा। तेवे जन्म जन्मान तररु आत्मा रुपक पात्र असुद्ध है जयी छे ताकु सुद्ध करीवा जरूर यटे। देहर बंधन द्वारा के बलो देहर अहं भावना जगु। बाहर अर कर्था अर्थात परचच्चा परनिंदा सुनीबा सुनीबा यहारी द्वारा आत्मा रुपी पात्र सम्पुर्ण असुद्ध है जयी छी। यहाकु सुद्ध करीवा पाई बाभांकर आज्या हैला खराप देखा नहीं, खराप सुन नहीं, खराप कथा कुह नहीं। यह कमात्र सत्योपी तांकठारु सुना, तांकर स्रेष्ट कथा सुना, एबं स्रेष्ट मत अनुशरे जाला, बाभांकु ही मने पकाओ, तेवे आत्मा रुपी पात्र सुद्ध है जिव। सरीर एबं आत्मा उभवय पवित्र ही जिव। प्रत्यक कथारे बिजर आधार ही उच्छी निष्चय तां। सेथिपाई निष्चय बुद्धी निष्चिन्त हेवाकु पडिव। सदगति दाता एक निराकार परमात्मा भगवान कौन सी देहदारी ही परिवे नहीं। एथिरे तिले मात्र संसय आणिवा उचित नुहें। कारण कुहाजायना संसय बुद्धी विनस्यंति बुद्धी कु सुद्ध पवित्र करिवा पाईं। असरिदी आत्मा हेवार अभ्यास करिवाकु हेवा। भगवान बरदान देउचंति बेहदर स्मृति स्वरुप स्तिति द्वारा हदर अर्थात छोटा मोटा कथा गुडिकु समाप्त करुथिवा अनुभवी मुरत हुआ। जदी निज़र बेहदर पुर्वज पणिया अर्थात दयवी पणियार स्मृतिरे रहिवा जे पुर्वरु आदी समयरु। आमय मानि बामर पुर्वज मानि देविदवता थिले। जहा कुहा जाए आदी सनातन देविदवता धर्म और्थात आमर धारण आबा धर्म थिला दयवी गुण। एही समृतिरे रहिवा तेवे सरवदा अनुभवी मुरत होई अमस्तांको अनुभव मध्या करेई चालीवा। पुर्वज आत्मामानंकर काम हेला निजे अमर जोती होई अंधकार भितरे भटकु थिवा आत्मामानंको लख्यस तलरे पहंचेईवा। जे कोणोशी कथारे द्वंदरे पडिवा परिवर्त्ते मौजरा अनुभव करिवा ही मस्त जोगी हेवा। अच्छा, आजी पाई एठारे आमेमाने विरामनेवा। ओम शान्ती, ओम शान्ती, ओम शान्ती।